Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों चलिए आज भी अनबॉक्सिंग की जाए एक बहुत ही अच्छे आइटम्स की। तो यहाँ पे देखिए मैं इस बार आज लेके आई हूँ दो आइटम, एक तो unicorn का है और दूसरा ये pencil box है। तो पहले तो आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये है क्या। तो चलिए अब धीरे धीरे मैं आपको सारे राज खोलती हूँ कि मैं क्या आज अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ दोस्तों। और दोस्तों थैंक यू सो मच, आप इतना प्यार दे रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, उसके लिए थैंक यू सो मच. तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे आप ये देख रहे हैं, आपको पता चल रहा होगा कि ये एक pencil box है। ये तो अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये क्या है, तो ये मैं अभी आपको बाद में बताऊंगी इसका यूज़ क्या है। तो पहले चलिए दोस्तों एक ये pencil box का पहले अनबॉक्सिंग कर ली जाए। तो दोस्तों ये जो है ना डबल साइडेड pencil box है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये देखिए कुछ इस तरीके का है। लेकिन ये आप सोच रहे होंगे कि अरे ये तो सिंपल pencil box ही तो है और क्या है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप किसी और pencil box में आपने नहीं देखी होंगी। तो चलिए अब ओपन करते हैं। पहले मैं दूसरा साइड इसका ओपन करके आपको दिखाती हूँ और इसमें क्या स्पेशल है वो भी आपको दिखाती हूँ। तो दोस्तों ये जो इसका पिछला वाला साइड है इसको मैं खोल रही हूँ, कुछ इस तरीके से खुलेगा। तो ये तो देखिए कुछ नहीं है, इसमें सिंपल है जैसे आपने देखा, इसमें कुछ नहीं, बस पेंसिल रखना है, रबर रखना है, सारी चीज़ें हो गई। अब चलिए मैजिक, अब इसका मैजिक मतलब दूसरा पार्ट देखते हैं। अब देखिए दोस्तों ये जो डिज़ाइन बना हुआ है ये पता नहीं कोई कार्टून कैरेक्टर है। तो अब चलिए इसको पेन करके देखते हैं इसमें क्या अलग है। ये देखिए है ना पियानो, जी हाँ ये इस pencil box में पियानो भी आता है। ये देखिए अगर आप इसको पूरा इस तरीके से करेंगे तो ये पियानो ऊपर आ जाएगा, और अगर आप इसको चाहें तो इसको घुमा के ऐसे भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से भी रख सकते हैं, या अगर आप चाहें तो पियानो को ऊपर रख के बच्चे इससे बजा भी सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोस्तों ये दो मैंने यहाँ पे बैटरी लगा दी। हालांकि मेरी बैटरी थोड़ी मतलब उतनी स्ट्रांग नहीं है, ये डिस्चार्ज हो रखी है, तो शायद इसलिए आपको इसकी म्यूज़िक उतनी सुनाई नहीं देगी। और यहाँ पे देखिए ऑन ऑफ का बटन भी दे रखा है। तो चलिए अब इसको प्ले करके दिखाते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से है इसका म्यूज़िक, और इसमें और भी सारी चीज़ें दे रखी हैं। टोन है, डेमो वन है, स्टॉप है, वॉल्यूम इंक्रीज़ करने का है, टेम्पो है, मतलब जितनी बेसिक चीज़ें पियानो में फीचर होती हैं वो सारा इस pencil box में दिया हुआ है। बस आपको क्या करना है कि दो पेंसिल सेल लगाने हैं, नए, पुराने लगाएंगे तो आपको आवाज़ इसमें धीरे आएगी। मेरा काफ़ी पुराना है, मैंने रिमोट का निकाल के लगाया है, तो आप कोशिश करिएगा नया लगा के इसको यूज़ करिए। तो आप चाहें तो इसको बच्चे ऐसे भी बजा सकते हैं, नहीं तो इसको चाहे बंद करना है जब तो इसको ऐसे रोटेट कर दिया, ये देखिए ये देखिए इस तरीके से ये पूरा रोटेट हो जाता है ये वाला पार्ट। और यहाँ पे भी बच्चे यहाँ पे पेंसिल वगैरह रख सकते हैं। तो ये हो गया ना दोस्तों, कुछ इसमें अलग था ना ये वाला pencil box, musical pencil box हो गया ये। और अरे रुकिए तो अभी जा किधर रहे हैं, अभी तो इसमें और भी चीज़ें हैं, ये देखने से नहीं पता लगता है। ये जो दो दो पार्ट आप दोस्तों देख रहे हैं ना, ये ये भी इसका ओपन होता है। तो चलिए इसको ओपन करके देखते हैं। ये ऐसे प्रेस किया और उसके बाद से ये जो देख रहे हैं आप, ये ये कटर हो गया, ये शार्पनर हो गया इस साइड। और ऐसे ही दूसरे साइड भी इसका कंपार्टमेंट है, तो इसको खोलेंगे तो आप यहाँ पे बच्चे कुछ भी रख सकते हैं, उनकी बहुत सारे आइटम होते हैं जो हम लोग को नहीं पता चलता है। तो ये हो गया दोस्तों MUSICAL PENCIL BOX। और अब चलिए दूसरा आइटम देखते हैं। अब दूसरा आइटम आप जैसा ये देख रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि ये है क्या। और फ्रैंकली बोलूँ तो मुझे भी फर्स्ट टाइम में समझ में नहीं आया था ये है क्या। तो दोस्तों ये क्या है, book shelf है। ये देखिए unicorn की। और ऐसा नहीं है कि ये इतना है, इसको आप जैसे शटर होता है ना, शटर इंक्रीज़ करो तो वो पूरा खुल जाता है, उसी तरीके से ये ये unicorn पेंसिल book shelf है, इसको भी बच्चे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैं एक बार पूरा ओपन करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों, जो इसका जो फ्रंट है वो इस तरीके का है। और अगर आप आपको मैं बताऊँ इसका मटेरियल, तो ये मेटल है, ये प्लास्टिक मटेरियल नहीं है, ये मेटल है। और ये देखिए इस तरीके से इसको आप मतलब इंक्रीज़ और छोटा भी कर सकते हैं। इस तरीके से प्रेस करने पे ये देखिए ये छोटा हो जाएगा और इसको आप प्रेस कर देंगे तो पूरा क्लोज भी हो जाएगा। ये इस तरीका दो, दोनों साइड में इसके unicorn बनी हुई है। तो इसका बेसिकली दोस्तों यूज़ क्या है कि अगर बच्चे टेबल पर पढ़ते हैं तो उनके बुक्स वगैरह ऐसी ही पड़ी रहती हैं, तो उसको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए ये इन्होंने एक unicorn का ये book shelf दी है। तो चलिए बुक को इसमें मैं लगा के आपको दिखाती हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से बच्चे टेबल पे चाहें तो इस book shelf को रख सकते हैं, क्योंकि हमेशा बच्चे बड़े-बड़े book shelf नहीं कर रख सकते हैं अगल-बगल, तो उनके टेबल पे आप चाहें तो इस तरीके से बुक्स लगा सकते हैं इस शेल्फ में। ये देखिए मतलब अच्छा खासा स्पेस है, ऐसा नहीं है कि काफ़ी कम बुक आएंगी, इसमें अच्छी खासी बुक्स आएंगी। ये देखिए, और देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। अगर मैं आपको दिखाऊं ऊपर से तो ये देखिए, ये देखिए कुछ इस तरीके का पूरा व्यू इसका आ रहा है। ये देखिए पीछे से इस तरीके से। तो दोस्तों ये हो गई book shelf unicorn की। मैंने तो बहुत कम बुक्स रखी हैं, आप चाहें तो इसमें बहुत सारी बुक्स रख सकते हैं क्योंकि काफ़ी स्पेस है इसमें। तो दोस्तों अब चलिए इनके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। ये book shelf भी मैंने आपको दिखा दी, मेटल की है, काफ़ी मतलब मजबूत है, टूटने वाली book shelf नहीं है। और ये MUSICAL PENCIL BOX हो गया। तो चलिए अब इनके प्राइस के बारे में बताती हूँ। ये दोस्तों थोड़ा कॉस्टली ज़रूर है। ये मैंने लिया था five hundred seventy seven rupees का लिया था ये unicorn का मेटल। लेकिन ये है कि मेटल है दोस्तों, ऐसा मत समझिएगा कि ये प्लास्टिक है, मेटल है पूरा और काफ़ी मजबूत भी है। और इसकी जो ऊपर से पेंटिंग कर रखी है ये भी ऐसी है कि जल्दी निकलेगी नहीं, बहुत अच्छी है, फाइन क्वालिटी है।
तो ये हो गई इसका प्राइस मैंने आपको बता दिया unicorn book shelf का। और प्लस ये जो musical pencil box है दोस्तों, ये मैंने लिया था फोर हंड्रेड रुपीज़ का। तो दोस्तों ये हो गई आज की अनबॉक्सिंग। और अगर आपको भी ये चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर करिएगा। मैं बहुतों को गिफ्ट करती हूँ। अभी मैंने अदिति को दिया, मैरी को दिया और भी बहुत सारे लोगों को मैंने गिफ्ट किया। अगर आपको भी चाहिए तो आप भी प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, मैं आप सबको गिफ्ट करूँगी, वो भी फ्री। और बस दोस्तों अपना प्यार हमेशा देते रहना मेरे चैनल को। Please like and subscribe my channel, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.